नमस्कार, मैं शालिनी झा और आप देख रहे हैं Daily Hind. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से। और इस वक्त हम मौजूद है रामनगरी अयोध्या में। अयोध्या की जनता हमारे साथ मौजूद है, चूंकि अब विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है और बहुत जल्द उत्तर प्रदेश में 403 सीटों पर जो है विधानसभा चुनाव होने वाला है। उसी को लेकर हम आज इनसे चर्चा करेंगे और बातचीत में ये जानेंगे कि इस बार इनके मुद्दे क्या होने वाले हैं, आ, किस सरकार की तरफ झुकाव है इनका और ये योगी के कामों को कितना पसंद करते हैं। चर्चा की शुरुआत ही यहीं से करते हैं कि पाँच साल तो पूरे हो गए हैं, चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, कैसे देख रहे हैं?
पाँच साल पूरे तो हो गए लेकिन काम कुछ नहीं हुए पाँच साल में। पूरी तरीके से जनता सिर्फ ठगी गई है, जनता के साथ अत्याचार हुए हैं, ब्राह्मण समाज के साथ फालतू इनकाउंटर हुए हैं, फालतू मुकदमे दर्ज हुए हैं, फालतू आदमी जेल भेजे गए हैं। और कोई विकास विकास की गंगा तो इतनी इतनी बह रही है। यहाँ के योगी जी पता नहीं कै दर्जन बार देश के मुख्यमंत्री, पता नहीं कै दर्जन बार कै दर्जन बार अयोध्या आ चुके हैं, लेकिन विकास दो पैसे का कोई विकास नहीं हुआ है।
लेकिन वो तो कहते हैं उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बना दिया, स्मार्ट सिटी बना दिया।
उत्तर प्रदेश को क्या बताएं, गली गली में हाइलोजन नहीं है, उत्तर प्रदेश को स्मार्ट सिटी कैसे बनाएंगे? कोई फोटो भी तो नहीं खींच पाएगा जब अंधेरा रहेगा। अंधेरा रहेगा तो फोटो भी तो नहीं खींचेगी कि कैसी है। बताइए, पूरे पूरे अयोध्या विधानसभा में टहल लीजिए, दो सौ पचहत्तर विधानसभा में मुश्किल से सौ में से नब्बे परसेंट तो आपको हाइलोजन नहीं मिलेगा, लाइट नहीं मिलेगी वहाँ पर, तो ना आप फोटो खींच पाएंगे ना आप देख पाएंगे कि विकास हुआ है। तो जो
लेकिन अयोध्या को तो राम नगरी कहा जाता है, कहते हैं यहाँ तो विकास ही विकास है, खुद yogiadityanath बार बार कहते हुए नजर आते हैं।
वि, विकासी विकास तो हो रहा है, देख तो नहीं है राम मंदिर का चंदा कैसा चोरी चोरी हो गया, दो दो करोड़ का चंदा दो सौ करोड़ रुपए में चोरी हुआ। और देश के मुख्यमंत्री जी पता नहीं कई दर्जन बार यहाँ आए, उनको खुद सोचना चाहिए कि जनता कितनी तरीके किस तरीके से परेशान है, जनता के साथ आए दिन अत्याचार हो रहा है। अयोध्या दो सौ पचहत्तर विधानसभा की हम बात कर रहे हैं, वहाँ अयोध्या में दे आए दिन हर दूसरे तीसरे दिन व्यापारी दुकान बंद करके धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, दो अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। और उन जन, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में जो हो रहा है, सबके घर पे बुलडोजर चलाया जा रहा है, सबके घर तोड़े जा रहे हैं, फालतू मुकदमे
लेकिन अपराधियों पर बुलडोजर चलाया जा रहा है ना, वो तो कहते हैं अपराध मुक्त बनाएंगे उत्तर प्रदेश को, तो इस पर क्यों सवाल खड़ा करते हैं?
अपराध आप कैसी बात कर रही हैं, अपराधियों पर बुलडोजर चलाए जा रहे हैं या यहाँ।
साबित नहीं हो सकता। मुख्तार मुख्तार अंसारी के ऊपर अभी तक कोई केस साबित हुआ?
क्या कह रहे हैं मुख्तार?
कोर्ट ने कोई चीज में साबित किया? अतीक अहमद के ऊपर अभी तक कोई चीज साबित हुआ ही नहीं केस, तो आप उसको अपराध कैसे कह सकते हैं? अभी तक वो अपराधी हो ही नहीं सकता जब तक
लेकिन उनके नेता तो बार बार आके कहते हैं कि अपराध अपराध मुक्त बना दिया, बुलडोजर चला दिया, बुलडोजर चला
योगी, देखिए योगी गवर्नमेंट में लोग आ, आ, योगी गवर्नमेंट में कानून योगी जी हाथ में खुद लेकर बुलडोजर चलवा देते हैं, जो कि ये कोर्ट का न्याय होना चाहिए, कोर्ट के दायरे में रह के ये काम करना चाहिए। ये योगी जी का काम नहीं है।
तो मतलब कोर्ट के दायरे में योगी जी काम नहीं करते हैं।
कहने का मतलब ये है कि योगी जी बुलडोजर चलवा रहे हैं, क्या कोर्ट के आदेश पर चलवा रहे हैं या योगी जी अपने गवर्नमेंट के उससे चला रहे हैं, क्या है ये? आप
तो अगर अपराधियों पर बुलडोजर चल भी रहा है तो आप इस पर सवाल क्यों खड़े कर रहे हैं?
तो अपराध कौन है, अपराध कहाँ भी साबित हुआ? कौन से अपराधी? मुख्तार अंसारी क्या अपराधी हैं? अतीक अहमद क्या अपराधी हैं? भी अपराध साबित हुआ?
आप बताइए, मैं भी आपसे पूछना चाहता हूँ, जब तक कोर्ट साबित नहीं करता कि ये अपराधी हैं, तब तक आप अपराध कैसे कह सकते हैं कि उनका अपराध है?
आपको लगता है क्योंकि वो तो बार बार कहते हुए नजर आते हैं संबोधन में, चाहे अमित शाह हो, मोदी भी ये कहते हुए नजर आते हैं कि जब से yogiadityanath की सरकार आई है उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त बना दिया गया है, कानून व्यवस्था सबसे अच्छी
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। कानून व्यवस्था तो आपको पता ही होगा कि अभी विकास दुबे वाला जो कांड हुआ है वो टोटल संविधान के साथ खिलवाड़ हुआ है। एक बंदे ने जाके सिलेंडर किया अपने आप को पब्लिक की, ये आपको तो पता है ना कि उन्होंने, उन्होंने कानून के साथ कहीं ना कहीं खिलवाड़ किया है कि नहीं? संविधान के साथ खिलवाड़ हुआ। उस बंदे ने जाके सिलेंडर किया पब्लिक प्लेस पे, उनका ये दायित्व तो बनता था कि वो ला के उसको कोर्ट के सामने हाजिर कर देते, ठीक है। तो यहाँ कानून के साथ तो ही खिलवाड़ हुआ है। अब बताइए जहाँ कानून के साथ खिलवाड़ हो रहा है तो वहाँ आम जनता का क्या होगा?
है। मुस्लिमों की बात की है तो क्या लगता है जातिवाद की राजनीति करती है भाजपा सरकार?
देखिए, भाजपा की जो नीति है ना, वो डबल स्टैंडर्ड नीति है और जितने भी पॉलिसीज़ हैं या उनके जो एक्शंस हैं वो कहीं ना कहीं डबल स्टैंडर्ड हैं, है ना। जैसे अभी आपने अपराध की बात की, अपराध मुक्त समाज की बात की, बुलडोज़र चलाने की बात की, है ना। तो बुलडोज़र चलाने में भी उन्होंने डबल स्टैंडर्ड जो है वो अपनाया हुआ है। तो जो बुलडोज़र उन्होंने चलाए हैं वो सिलेक्टिव चलाए हुए हैं, है ना, जो ये बहुत गलत है। देखिए, देश संविधान से
मतलब सही लोगों पर जो है बुलडोजर चला रहे हैं, अपराधियों पर नहीं।
ये लोगों पर नहीं, अपराधी हैं, अपराधी देखिए, अपराधी दूसरे लोग भी हैं, अपराधी दूसरे संप्रदाय में भी हैं, समाज में भी हैं, है ना। तो जो कार्रवाई हो वो कहीं ना कहीं, अ, सबके साथ एक, एक, एक रूल्स होना चाहिए, है ना। अगर आप अपराध मुक्त भारत या अपराध मुक्त उत्तर प्रदेश बनाने की बात कर रहे हैं तो ऐसा तो नहीं है कि स्पेसिफिक कोई किसी समाज का आदमी जो है वो अपराधी है। तो अपराध को आप किसी खास चश्मा लगा करके देखेंगे वो बिल्कुल भी सही नहीं है।
अनस, आप बताइए, अभी तो हाल ही में, अ, जो है जाँच हुई थी, उस पर कई सपा के नेता जो हैं उन पर, अ, आरोप लगाए गए थे कि उनके घर में पैसे वैसे मिले हैं, या ऐसे सवाल भी उठे थे कि क्योंकि अब चुनाव है इसलिए मोदी सरकार जो है ऐसे हथकंडे अपना रही है।
परसों आज तक न्यूज़ ने कबूल तो दिया कि वो हाँ गए थे सपा वाले वहाँ मारने, लेकिन बाहर दिए, मार दिए छापा भाजपा वाले वहाँ। श्री akhileshyadav जी ने कहा तो अब आपने सही बताया है। तब akhileshyadav जी ने कहा कि आपने सही बताया है। और इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार में सबको पता है, आप पत्रकार हैं, आपको भी पता है कि जनता पूरी तरीके से ठगी जा रही है, दो अक्खी देखी जा रही है। जो जनता अपने लिए हक की लड़ाई लड़ रही है उसके ऊपर मुकदमे दर्ज हो रहे हैं।
लेकिन हमने गांवों का भी दौरा किया है, ऐसे कई हमने मोदी सपोर्टर्स देखे हैं जो कह रहे हैं कि गांवों को तो पूरी तरह से बेहतर कर दिया, लाइट दे दिया, प्रधानमंत्री आवास योजना मिल गया, उज्ज्वला योजना का लाभ मिल गया।
देखिए, राशन बांट रहे कितने का और सत्तर रुपए का झोला दे रहे हैं। सत्तर इतना बड़ा झोला दे रहे हैं कि उसमें एक दस साल का लड़का आकर के उसको बोरे में भर के फेंक दिया जाए, इतना बड़ा झोला दे रहे हैं। और अरे झोला दीजिए आप, आदमी घर से बोरी लेकर जाता है, उसमें दीजिए आप सत्तर, सत्तर, इतना बड़ा झोला दे रहे हैं, सत्तर रुपये उसको बता रहे हैं। लेकिन ऐसा मत करिए, वही आप कोई विकास की बात करिए, वो विकास में लगाने का पैसा करिए, कोई की जनता की खुशहाली के लिए करिए, गरीबों के मसीहा बनिए, कोई जो गरीबे परेशान है, आए दिन सब रोड पर बेचारे टहलते हैं, कंबल
योगी सरकार जनता को सर्वप्रिय बताती है।
वो बताती हुई बात आपकी सही। आप ये बताइए, इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार में इस समय पांचों विधानसभा में पांचों लोगों के भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, लेकिन कोई गरीबों को कंबल देने जाता है? और यही समाजवादी पार्टी के आदमी, यही समाजवादी पार्टी के सरकार के आदमी और जो पूर्व विधायक थे, पूर्व कैबिनेट मंत्री थे, उन्हीं लोग सब खड़े रहते हैं और सबको कंबल देते हैं। मुलायम सिंह यादव जी का जन्मदिन था तब भी कंबल दिया गया, और श्री akhileshyadav जी का जन्मदिन था तब भी गरीबों के लिए सहायता करी गई, और अभी भी जिसकी जिसकी जिन परेशान है और
तो लग रहा है इस बार जनता जो है अखिलेश को वापस लाएगी सत्ता में, क्योंकि भाजपा के नेता तो ये दावा करते हैं, भाजपा के नेता तो ये बार बार दावा कर रहे हैं कि साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीट आएगी, बहुमत के साथ जीत पक्की है।
आप देखिए, वो एक सौ, एक सौ अट्ठानबे अगर सीट निकाल लें तो आप बताइए जनता पूरी तरीके से आपकी ठकी गई और श्री akhileshyadav जी पाँच नंबर कालिदास पर आपकी बैठ
क्या लग रहा है, सही कह रहे हैं? कह रहे हैं इन्होंने तो एक सौ अंठानवे सीट ही बताया है भाजपा को,
बिल्कुल, आपके पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार में जो रह चुके हैं माननीय अखिले-, akhileshyadav जी, आपके 10 मार्च के बाद कम पाँच कालिदास मार्ग पे मुख्यमंत्री के शपथ, अ, मुख्यमंत्री के स्थान पे कुर्सी पे बैठेंगे और माननीय akhileshyadav जी पूर्व मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश सरकार आपके के स-, सरकार चलाने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश।
लेकिन एक्सप्रेस वे, हाईवे, एयरपोर्ट्स का उद्घाटन कर दिया, विकास की बात नहीं।
बिल्कुल कर दिया, चाहे जो कर दिया। आप पत्रकार हैं इस भारतीय जनता पार्टी की सरकार में, और कोई भी ऐसे भारतीय जनता पार्टी की सरकार के देश के प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, दो काम बता दीजिए जिसके भारतीय जनता पार्टी का कोई आदमी शिलान्यास और उद्घाटन दोनों करा हो।
लेकिन कई लोगों ने ये कहा है कि अधूरे कामों को भाजपा पूरा कर रही है, काम करके गए थे अखिलेश, लेकिन केवल लीपापोती कर रही है भाजपा।
देखिए, अब साढ़े चार साल हो गए हैं, साढ़े चार साल हो गए, जो काम श्री akhileshyadav जी ने एक साल दो साल में करे थे वो आज ढाई साल से ऊपर हो गए हैं। दो साल श्री akhileshyadav जी का जोड़ लीजिए, वो दो साल में बनाते,
लेकिन आप खुद युवा हैं अनस, आप युवा हैं, युवाओं को एक बड़ा मुद्दा माना जा रहा है क्योंकि रोजगार की बात हो रही है, लेकिन वो कह रहे हैं कि साढ़े चार लाख युवाओं को रोजगार दिया है और मैनिफेस्टो में भी कहा है कि इस साल बहुत सारी नौकरियां निकालेंगे।
वो साढ़े चार ही, साढ़े, साढ़े चार ही लाख लु-, युवाओं को रोजगार दिए। श्री akhileshyadav जी ने दस लाख युवाओं को रोजगार देने का वादा आपकी फिर किया है और पता नहीं कितने रोजगारों को रोजगार दिया है।
तो क्या लग रहा है इस बार सत्ता पलटने वाली है कि नहीं, क्योंकि योगी सरकार अभी भी लोकप्रिय नेता बताए जा रहे हैं और दूसरे नंबर पे अभी भी अखिलेश ही हैं।
अखिलेश पहले नंबर पे हैं, वो आप देखने पर मत जाइए, कई डिफेक्ट वो होते हैं न्यूज़ पर, किसी में एक सौ नब्बे परसेंट श्री akhileshyadav जी, पचास परसेंट मुख्यमंत्री yogiadityanath जी, उस पर आप मत जाइए। जनता से आप बदलाव देखिए, जनता किस तरीके से परेशान है।
तो क्या चाह, जनता, जनता परेशान है, अब बदलाव चाहती है।
जी मेरा नाम जी बिल्कुल मेरा नाम नितिन पांडे है। सबसे पहले तो जो हमारी आर्टिकल 14 से लेकर 29 तक ये होता है कि आप अपनी बात रखने का अधिकार है, सबने अपना बात रखा, मैं उसका स्वागत करता हूँ, बहुत बहुत आपको बधाई देता हूँ कि आपने गिना। लेकिन सबसे पहले मैं मैं बताना चाहूँगा, ये अयोध्या आप चले जाइएगा, खासकर आप दीपोत्सव के टाइम पे आइएगा तो वहाँ ना कोई आपको सपाई मिलेगा, ना बसपाई मिलेगा, ना भाजपाई मिलेगा, वहाँ श्री राम की राह में मुक्तने वाले साले आपको मिलेंगे। और जैसा कि akhileshyadav जी की भी सरकार पिछले 20 सालों से मायावती जी लगातार रही, लेकिन अभी तक अयोध्या को वो दर्जा नहीं मिला जो कि योगी जी ने दिला दिया। अब बात करता हूँ विकास की, तो आपके बगल में ज़्यादा दूर नहीं है, यहाँ से 500 मीटर दूर ही जनौरा पे बनने वाली है बुलेट ट्रेन जो कि चलाई जाएगी यहाँ से।
तो मतलब आप खुश हैं योगी सरकार के
जी बिल्कुल खुश हूँ, बस कुछ मुद्दे हैं जिनसे खफा थोड़े ज़रूर हो।
और वो मुद्दे कौन से हैं?
मुद्दे मैम जैसे कि कुछ कोरोना की वजह से ये है कि बेरोजगारी बढ़ी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन अगर महिला सुरक्षा बहुत बड़ा मुद्दा है मैम, ये आज से नहीं हमेशा से रहा है, लेकिन उसके लिए सरकारें हमेशा से कार्यरत हैं।
महिला सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा नहीं है उत्तर प्रदेश में,
और महिला सुरक्षा की बात करें तो गायत्री प्रजापति जी जो कि सपा के कैबिनेट मिनिस्टर थे, आपको बताने चले उन्हीं के ऊपर शायद बलात्कार का आरोप लगा था और योगी सरकार में ही उनको जेल हुई है। और यही है योगी सरकार।
लेकिन योगी सरकार में जो विधायक थे उन पर भी तो रेप का केस लगा हुआ है, उस पर क्यों कार्रवाई नहीं करती योगी सरकार?
जी हाँ, योगी सरकार के विधायक मैम, योगी सरकार आप ज़्यादा दूर मत जाइए, गोसाईगंज के विधानसभा के
आप भी ज्यादा दूर मत जाइए, टेनी पे आ जाइए, जो जिसने किसानों पर गाड़ी चलाई थी उस पर भी कहाँ कार्रवाई?
बिल्कुल बिल्कुल मैम, मैं बिल्कुल बताऊंगा। जैसे कि आप बिल्कुल मैम वही मैं आ रहा हूँ, गोसाईगंज के विधायक हैं श्री इंद्र प्रताप तिवारी, खब्बू तिवारी जी, वो अपने ही शासन में जेल की सज़ा काट रहे हैं।
अपराध मुक्त हो तो, तो अपने नेताओं पर भी तो कार्रवाई करें।
आप अभी तक
आप उनकी क्यों बात कर रहे हैं? आप अभी की बात कीजिए, वर्तमान महीना नहीं हुआ है, दो ही महीना हुआ है ना अभी।
मैम वर्तमान में
वो तो कह रहे हैं सीबीआई जांच करा दिया, एसआईटी गठन कर दिया, लेकिन निष्कर्ष क्या निकला? आशीष टेनी को ना पद से हटाया गया, ना उनके बेटे को हटाया गया।
निष्कर्ष ये निकला है, जब कोई चीज़ मतलब जब तक किसी पे अपराध साबित नहीं हो जाता वो अपराधी नहीं।
मतलब फुटेज सब झूठ था, किसानों की बातें झूठ थी। किसान झूठ बोल रहा है ना, हो सकता है किसान झूठ बोल रहा होगा।
किसानों की बात किसानों की बात करें, जैसे किसान आंदोलन में अभी राकेश टिकैत जी द्वारा जो वो किया गया था, उस पर मोदी जी ने भी उनको लगा कि हाँ तो गलत है। अभी ज़्यादा
तो मोदी जी ने फिर कृषि कानून वापस वापस क्यों लिया? वो तो शुरू से कहते थे किसानों के किसानों के लिए था,
मैम देखिए, कहते हैं अगर सुबह का भूला हुआ शाम को घर वापस आ जाए, मोदी जी
और जो 700 किसान मरे उनकी वजह से वो भूल जाए, जनता भूल जाए।
मैम कोई आंकड़ा आप दिखा सकते हैं? 700 किसान नहीं, जहाँ तक मैंने पढ़ा है शायद 100 कुछ किसानों की मौत हुई है उसमें, जो कि वो
चलिए, इनके पास मुझे लगता है ज्यादा सच्चा डेटा होगा।
मैम बिल्कुल आपका सोर्स क्या है मैम बिल्कुल मुझे बताइएगा कि आपको भी बोलने का अधिकार है, मुझे भी बोलने का अधिकार है। जैसे भाई ने अपना पक्ष रखा, मैं भी अपना पक्ष रख रहा हूँ। और रही बात युवाओं की नौकरी की, तो जैसे कि अभी देखा था सबसे ज़्यादा भर्ती आई है टीचर्स में उनहत्तर।
कभी दिल्ली गए हैं आप?
जी बिल्कुल गए हैं।
तो वहाँ देखा है आपने उत्तर प्रदेश की दिल्ली की ज़मीन है, सरकार आम आदमी पार्टी की है, पर पूरा एडवर्टीजमेंट यूपी में yogiadityanath का है। साढ़े चार लाख युवाओं को रोजगार मिला है, वहाँ प्रचार हो रहा है दिल्ली में।
तो मैम जैसा कि akhileshyadav जी ने खुद ही कहा था कि वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे बीजेपी से नहीं जीत सकते, और ज़्यादा दूर मत जाइएगा, आज से लगभग डेढ़
तो बीजेपी केवल एडवर्टीजमेंट पे पैसा बर्बाद कर रही है ना।
मैं क्या करूँ अगर मैम एडवर्टीजमेंट में पैसा बाहर करती, सांसद में इनके 300 से ऊपर सांसद है इनके, यूपी की राजनीति में 250 से ऊपर इनके विधायक है। ज़्यादा दूर मत जाइएगा, 10 मार्च की बात है, आप भी यही हैं मैं भी यही हूँ, 10 मार्च को तो रिजल्ट आ ही जाएगा।
ठीक है, तो ये थी हमारे साथ अयोध्या की जनता, जिन्होंने हमारे तमाम तमाम सवालों के जवाब दिए हैं। कुछ सपाई समर्थक हैं तो कुछ भाजपा के, कुछ लोग कह रहे हैं समाजवादी पार्टी सत्ता में आएगी तो कुछ लोग कह रहे हैं भाजपा सत्ता में आएगी। अब सत्ता में कौन आता है ये तो 10 मार्च के नतीजे बताएंगे। आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Daily Hind. धन्यवाद।